किसान वहनूर भायो नमस्कार दोजार बीसonte कीनी मौसम तक उत्रपरदेश में सबसे अधिक संचैजी गन्ना मूलय बकाया 3 सिटंबर 2 सेंट तक उत्रपरदेश में भारत में सबसे अधिक संचैजी गन्ना मूलबकाया है क्रिशी लागत और मुल्य आयोग या CACP तवारा अपनी गन्य की मुल्य निती 2022 जीनी मौसम में संकलित आंकडों के अनुसार 30 सितंबर 2021 तक फुल गन्य मुल्य बकाया 8616 क्रोड रुपए था इसमें से 2021 मौसम का बकाया 6258 क्रोड रुपए है जो के 2019-20 मौसम के बकाया 7342 क्रोड रुपए से काफी कम है CACP ने खुल लेट किया के सभी भारतिय राजियों में पुत्रपरदेश का खुल गन्य मुल्य बकाया हिस्सा 54.4 प्रतिशत या 488 क्रोड रुपए है कुछ संचरी गन्य बकाया वाले अन्य राजियों में तामिल नाडू का बकाया 1644 क्रोड रुपए गुजरात का 844 क्रोड रुपए और महराश्टा का 542 क्रोड रुपए है CACP ने कहा कि घरेलू और विश्व पाजारों में अधिक चीनी उत्वादन और कम कीमतों के कारण पिछले 2-3 सालों में भारत में गन्य का बकाया बहुत बढ़ा जो किसानों और चीनी मिलों के हिक में नहीं है कि इससे दोनों में विश्वास की कमी पैदा होती है 2022 से इसके लिए मुल्य निर्धारण नीती में आयोग ने भारत सरकार को फिर से दोड़ाया है कि चीनी मिलों को गना किसानों को भुक्तान करने के लिए उचित और लागकारी मुल्य या F.R.P. का पालब करना चाहिए F.R.P. का निर्धारण CACP की सिफारशों के आधार पर राजय सरकारों और अन्य हिद्धारकों के परामर्श के बात किया जाता है जहां भारत सरकार किसानों के चीनी मिलों दौरा भुक्तान किये जाने वाले F.R.P. की घोशना करती है वहीं देश के कई राजयों में गन्या उत्पात को भुक्तान की जाने वाली दौरों को निर्धारित करने के लिए अपना तंत्र है इसे राजय विवेचित मूल्य या S.A.P. कहते हैं अपनी गन्य की मूल्य निती 2022 से इस चीनी मौसम में C.A.C.P. ने फिर से अपनी सिफारिश दोराई है कि राजयों को S.A.P. तै करना बंद कर देना चाहिए आयोग ने कहा कि चार राजय सरकारें रियाना, पंजाब, उत्राकंड और उत्रपरदेश S.A.P. की घोशना करके गन्य के मूल्य नितारन में फस्तक शेप करती हैं हम आचा करते हैं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उप्योगी होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे कैनल को सबस्क्राइब करें और हमारा होसला बढ़ाएं धन्यवाद